टीकम कटजीले के खरगापूर तहसील अंतरगत ग्राम चोबारा में आजादी का 75 अमरित महोच्व हर घर तिरंगा की विशाल सोभा यात्रा के साथ मनाया गया कलेक्टर महोदय के निर्दे सानुसार हर घर घर तिरंगा के उपलक्ष में कारिक्रम आयोजित किया गया कारिक्रम में सामाजिक समितियां एवं संस्थाओं ने बढ़ चड़ कर भाग लेकर एतिहाशिक अमरित महोच्व कारिक्रम मनाया स्वरगिय नन्हे लाल विशुकरमा इसमित क्रिकेट क्लव समिति ग्राम चौबारा के संस्थापक एवं निर्दे सक हरिसंकर विशुकरमा के द्वारा ग्राम चौबारा में सास्किये माधमिक साला चौबारा एवं सास्किये माधमिक साला वनपूरा सापोन एवं सास्किय प्राथमिक साला बनिया के समस्त प्रधाना ध्यापक एवं सिक्षक समस्त इसकोली छात्र छात्राओं एवं आगन बाड़ी कारिकरताओं सहायक स्वास्त विभाग आशा कारिकरता ग्राम पंचायत के सरपंच एवं नागरिक गण को सास्किय माधमिक सा मार मिश्रा आरेल पारा सर ने मुख्य रूप से उपस्तित होकर सोभा यात्रा का विशाल आयोजन किया गया शोभा यात्रा में डीजे घोड़ा बग्गी बैंड बाजा आतिश बाजी एवं पुश्व वर्शा कर 75 वा आजादी का अमरित महोच्छा हर घर तिरंगा कारिक्र आना चाहिए आए देखते हैं विराट 24 के लिए टीकमगर से खुबचंत सिंग लोधी की रिपोर्ट तरंगा यात्रा का जो 75 महोच्छों है अम्रत महोच्छों को मनाने के लिए भारत के प्रदान मंतरी शमान निया माने निया हमारे नरेंद मोधी जी ने पच्छत्तर में अम्रत महोच्छों मनाने का ने लेकर के पूरे भारत में पूरे विश्यों में इस कारकर्म को मनाया जा रहा है हम इसको बहुत बड़े परव के रूप में मना रहे हैं हम आज दिनाम को कलेटर महुदे टीकमरजे निदेशन अनुसार गिराम चोवारा में प्राथमिक माधमिक साला प्राथमिक साला चार स्कूलों में 600 जंडे का बितरण करके उन जंडों को तरंगों को सबको विदिवत तरीके से बाटने के गुन सिका रहे और इसको प्रेजित किया जा रहा है कि जंडों को अपने विदिवत तरीके से हर घर का तरंगा हर घर में लगना चाहिए तरंग को सम्मान पूरबग हम एक पर्विक के रूप में मना रहे हैं आजादी का 75 महुश्यों मनाने के लिए हम 71 होगे हैं आज हमारे एस जो महुदय के दुवारा अथि जंडे को कैसा लगाया जाए सभी स्कूल के बच्चों को और सिक्षकों को सभी को इसके निदेश दिये गई है कि हम जंडे को कैसे लगाना है और जंडे को हमारी महतुता क्या है हम 1947 के बाद आजाद होने के बाद इस कारिक्रम को एक विशाल रूप देकर के मनाया जा रहा कर दो है